Hey everyone, hope you guys are having a wonderful day. तो इस वीडियो में हम पूरे अच्छे से डिटेल में एड्रेस करेंगे एक पर्टिकुलर टॉपिक को, और वो है सबसे बड़ा कंट्रोवर्शियल टॉपिक की DROPSHIPPING में, स्पेसिफिकली INDIAN DROPSHIPPING में बजट कितना चाहिए होता है। ठीक है, आराम से बैठ जाओ, हम पूरा डिस्कस करते हैं। ठीक है, अब बात यह आती है कि अगर DROPSHIPPING तुम शुरू कर रहे हो तो तुम्हें बजट स्पेसिफिकली किन किन चीज़ों के लिए चाहिए होता है, हम ब्रेक डाउन कर सकते हैं। पहले जब हम वेबसाइट बनाते हैं, वेबसाइट पे कोई कॉस्टिंग लगती है ना के बराबर लगती है, क्योंकि शॉपिफाई ऑफर करता है थ्री मंथ का फ्री ट्रायल पीरियड, जिसमें हर महीने तुम्हें ट्वेंटी रुपीज़ पे करने पड़ते हैं। ठीक है, ये हो गया ट्वेंटी रुपीज़, हम इसको कहीं पे लिखते जाएंगे एक कॉर्नर में ट्वेंटी रुपीज़। अब इसके बाद आता है डोमेन। जो भी आपका वेबसाइट का नेम होता है डॉट कॉम या डॉट इन एक्सटेंशन के साथ, उसको डोमेन बोलते हैं। अब डोमेन वेरी करता है प्लेटफॉर्म टू प्लेटफॉर्म। गोडैडी एक अच्छा प्लेटफॉर्म है, बट वहाँ पे कभी कभार एक्सपेंसिव डोमेन भी मिलते हैं। तो अगर आपको किसी स्पेसिफिक डोमेन रजिस्ट्रार पे वो स्पेसिफिक डोमेन सस्ते में मिल रहा है तो वहाँ पे जाके रजिस्टर कर सकते हैं। शॉपिफाई से डोमेन खरीदना कभी भी रिकमेंडेड नहीं होता है, क्योंकि अगर आपका शॉपिफाई का स्टोर एक्सपायर हो जाता है देन आप वो डोमेन को वहाँ से निकाल के कोई और स्टोर में यूज़ नहीं कर सकते हैं। So it's never recommended to use Shopify for registering your domain. First point ये हो गया। और डोमेन का कॉस्ट कितना आता है, जितना मुझे मालूम है, अगर एक नॉर्मल डॉट कॉम का डोमेन है it will cost you around eight hundred to eleven hundred, इस बीच में ही हमेशा पड़ता है अभी के हिसाब से, अगर आप वन ईयर के लिए रजिस्टर करते हैं। So there are some coupon codes as well, जिसमें थ्री इयर्स के लिए कुछ एटीन हंड्रेड के बीच में पड़ जाता है। दैट्स ए डील। ठीक है, ये हो गया। तो ट्वेंटी प्लस मैं एक साल का ही ले रहा हूँ इलेवन हंड्रेड, तो अभी तक हम ट्वेल्व हंड्रेड के अंदर है। अब main costing drop shipping business model में ये आती है कि हमारे पास एडवर्टीजमेंट के लिए पैसे होने चाहिए। मान लेते हैं आप डे वन से ही प्रॉफिटेबल हो, बट डे वन से ही आपके बैंक अकाउंट में पैसे नहीं आ रहे। ठीक है, एक नॉर्मल हिसाब लेके चलते हैं। अगर आप वन थाउजेंड रुपीज़ पर डे का ऐड चला रहे हैं, ठीक है, one thousand rupees per day multiply by thirty, महीने में तीस दिन होते हैं, तीस दिन के हिसाब से आपके पास थर्टी थाउजेंड रुपीज़ होने चाहिए। क्यों? अब मान लेते हैं वन थाउजेंड रुपीज़ में आपको पाँच सेल आई, हर सेल पे फाइव हंड्रेड रुपीज़ का प्रॉफिट था, तो आपके पास इनसिक्योर ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, दो हज़ार पाँच सौ रुपये एक दिन का प्रॉफिट बन रहा है। लेकिन ये प्रॉफिट आपके बैंक अकाउंट में कैसे आएगा, ये समझते हैं। अब सी ओ डी मॉडल पे, अ, सारे, अ, DROPSHIPPING बिजनेस काम करते हैं। अब सी ओ डी में पैसे कम से कम बीस दिन बाद आते हैं। बीस दिन बाद कैसे? मान लेते हैं आज फर्स्ट ऑफ जुलाई है, ठीक है, फर्स्ट ऑफ जुलाई को मैंने आपके स्टोर से एक ईयरफोन ऑर्डर किया। ईयरफोन यहाँ है, ईयरफोन पीछे है, <laughs> ठीक है, ईयरफोन ऑर्डर किया, मैं ले लेता हूँ हाथ में, एक सेकेंड।
हाँ ये कर लो पहले।
ठीक है, मैंने ये ईयरफोन आपके स्टोर से ऑर्डर किया, तो स्टोर के पास आपके पास मेरी सारी डिटेल्स आ गई हैं। अब अब वो डिटेल्स आगे या तो ग्लो रोड होगा या तो रोसोपो होगा, जिस भी एप्लीकेशन से आपने इंटीग्रेट कर रखा है अपना पूरा DROPSHIPPING स्टोर को, उस एप्लीकेशन के पास एक दिन बाद सारी डिटेल्स जाती है, या एक दिन बाद वो लोग शिप करते हैं अपने वेयर हाउस से। ठीक है, तो अभी फर्स्ट ऑफ जुलाई चल रहा है, रोसोपो या ग्लो रोड वालों ने सेकेंड ऑफ जुलाई को ये प्रोडक्ट शिप किया कस्टमर के पास। मैं बैठा हूँ बैंगलोर में, एग्जांपल दे रहा हूँ, मैं वहाँ नहीं बैठा हूँ, मैं बैठा हूँ बैंगलोर में, मुझे ये प्रोडक्ट चाहिए बैंगलोर में, तो वो लोग जहाँ से भी शिप कर रहे हैं, लेट्स अज्यूम वो लोग दिल्ली से शिप कर रहे हैं, तो दिल्ली से बैंगलोर आने में कम से कम seven to eight business working days लग जाते हैं, ठीक है। तो अब ये प्रोडक्ट कस्टमर के पास, ये प्रोडक्ट गया है कम से कम दो तारीख को निकला था, तो ये कम से कम नौ या दस तारीख को प्रोडक्ट कस्टमर के पास गया, या उससे पहले भी जा सकता है, बट हम वर्स्ट केस सिनेरियो लेके चल रहे हैं, रेन आ गया कुछ तो एक्स वाई जेड स्ट्राइक आ गई and whatever that thing is. तो ये नौ तारीख को कस्टमर के पास पहुंच गया, कस्टमर ने इसके पैसे दिए और जो भी लॉजिस्टिक कंपनी है, जो भी शिपिंग कंपनी है, उसके पास वो पैसे स्टोर हो जाते हैं क्योंकि कैश ऑन डिलीवरी है। अब वो पैसे लॉजिस्टिक कंपनी के पास है, लॉजिस्टिक कंपनी से चार दिन बाद, वो चार या तीन से लेके पाँच दिन के बीच में वो पैसे जाते हैं वेंडर के पास, वेंडर जिसने ये ईयरफोन कस्टमर को भेजा था, ठीक है। अब ये उसके पास चले गए, अब ये उसके पास जाएंगे तो हमारे शॉपिफाई के डैशबोर्ड में, इन योर शॉपिफाई डैशबोर्ड जिसने ये प्रोडक्ट एक्चुअली में सेल करवाया, ये शॉपिफाई डैशबोर्ड में रिफ्लेक्ट होगा करीबन पंद्रह दिन पे, क्योंकि चार दिन बाद वेंडर के पास पैसे आए, तो एग्जैक्टली फोर्टीन्थ या थर्टीन्थ डे पे तुम्हारे अकाउंट में रिफ्लेक्ट होगा, तुम्हारे शॉपिफाई के अकाउंट में। अब शॉपिफाई अकाउंट के बाद ये पैसे जो भी तुम्हारे ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ प्रॉफिट थे, वो पैसे आएंगे हमारे अकाउंट में, हमारे बैंक अकाउंट में कम से कम और तीन चार दिन बिजनेस वर्किंग डेज़ के बाद। बिजनेस वर्किंग डेज़ मतलब सैटरडे संडे को ऑफ होता है हर कॉर्पोरेट कंपनी का, तो इसलिए बिजनेस वर्किंग डेज़ काउंट किया जाता है। तो ये पैसे आएंगे आपके बैंक अकाउंट में कम से कम एग्जैक्टली पंद्रह से लेके अठारह दिन के बीच में। ये मैंने इतना बड़ा मॉडल इसलिए समझाया। अब मैं बताता हूँ कि बजट क्यों रिक्वायरमेंट होता है। अब मान लेते हैं आप फाइव हंड्रेड रुपीज़ जो बेयर मिनिमम है, इससे कम अगर आप पर डे स्पेंड कर रहे हो कोई प्रोडक्ट टेस्ट करने में, तो आपको अच्छे सिग्निफिकेंट रिजल्ट्स नहीं आएंगे, एंड सिग्निफिकेंट रिजल्ट्स नहीं आएंगे देन आप कोई प्रोडक्ट को स्केल करने के मूड में नहीं रहेंगे। अगर वो प्रोडक्ट फाइव हंड्रेड रुपीज़ में भी अच्छे सेल नहीं दे रहा है तीन दिन तक, तो आप क्यों ही उसको स्केल करेंगे, right? Then you will kill that product और आप पाँच सौ रुपये दूसरे प्रोडक्ट में लगाएंगे। लेट्स अज्यूम आप ये वॉच में लगाएंगे, तो मान लेते हैं कि आप फाइव हंड्रेड रुपीज़ का रोज़ ऐड चला रहे हैं, फाइव हंड्रेड रुपीज़ का अगर आप रोज़ ऐड थाउजेंड वाला फिगर्स ले रहे हैं, मेरी मैथ्स अच्छी रहेगी, थाउजेंड रुपीज़ का रोज़ ऐड चला रहे हैं, आपके पास महीने के तीस हज़ार हैं ऐड चलाने के लिए, और अगर रोज़ भी अगर आपके पास ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का प्रॉफिट हो रहा है तो वो पैसे तो बीस दिन बाद आ रहे हैं ना, तो ये बीस दिन सर्वाइव करने के लिए आपके फिजिकल बैंक अकाउंट में कैश तो होना चाहिए ना। अब जो भी बोलते हैं कि क्या हम पाँच हज़ार से छः हज़ार से ड्रॉप शिपिंग शुरू कर सकते हैं, थोड़ा सोच के देखो, नहीं कर सकते, क्योंकि तुम तीन दिन में ही सारा एड्स में स्पेंड कर दोगे और गलती से अगर तुम्हारा स्टोर प्रॉफिटेबल भी है तो वो सारे पैसे बीस या पच्चीस दिन बाद आएंगे। तो मैं हमेशा बोलता हूँ रिजर्व में तुम्हारे बैंक अकाउंट में कम से कम चालीस से पचास हज़ार होने चाहिए, ताकि तुम मल्टीपल प्रोडक्ट्स को टेस्ट कर सको। अगर एक प्रोडक्ट नहीं चला एक हफ्ते, अगर तुम पाँच सौ पाँच सौ रुपये स्पेंड कर रहे हो, अगर उस प्रोडक्ट पे ठीक ठाक सेल्स नहीं आ रही है, देन तुम वो प्रोडक्ट ड्रॉप कर दोगे और तुम नया प्रोडक्ट रिसर्च करोगे और नए प्रोडक्ट पे फिर से पाँच सौ पाँच सौ रुपये के ऐड चलाना शुरू करोगे। सो इट्स द प्रोसेस. जब तक तुम्हें वो वो क्या होता है, विनिंग प्रोडक्ट नहीं मिलता ना, तब तक तुम्हें कीप ऑन टेस्ट करते रहना पड़ेगा कि पाँच सौ रुपये में सेल आ रही है या हज़ार रुपये में आ रही है या नहीं। और वो ये सारी जो भी टेस्टिंग है ये सिर्फ पाँच से सात हज़ार रुपये के बीच में नहीं हो सकता। थोड़ा लॉजिकली सोच के देखो, ड्रॉप शिपिंग एक पूरा फुल्ली फ्लेज बिजनेस है और एक फुल्ली फ्लेज बिजनेस को तुम सिर्फ पाँच से छः हज़ार रुपये के बीच में नहीं शुरू कर सकते हो। और मैं समझता हूँ सबके पास इतना स्टार्टिंग में capital नहीं होता, तो capital तुम्हें जमा करना पड़ेगा एंड उस चीज़ को जमा करने के लिए तुम्हें मल्टीपल स्किल्स लर्न करनी पड़ेगी। जैसे अगर तुम ड्रॉप शिपिंग में इन्वॉल्व हो, you know how to design website, you know how to edit videos, you know how to do graphic designing. ये सारे बेसिक स्किल्स हैं जो तुम्हें आने चाहिए। Over the period of time you will require them in the business model. तो अगर तुम इन पर्टिकुलर स्किल्स को लेके फ्रीलांसिंग के गिग्स लेते हो तो तुम अपने लिए capital जमा कर सकते हो। अगर तुम वेबसाइट भी डिज़ाइन करते हो, महीने में चार लोगों की भी वेबसाइट डिज़ाइन करते हो at the minimum cost of like twenty thousand और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड कोई ई कॉमर्स की वेबसाइट, बिकॉज तुम्हें मालूम है कि ड्रॉप शिपिंग के लिए या ई कॉमर्स वेबसाइट शॉपिफाई से कैसे बना सकते हैं। You can charge between twenty to twenty five thousand, that's the best minimum offer for a e commerce website. अब ट्वेंटी थाउजेंड की तुम एक वेबसाइट बना रहे हो, तुम्हें महीने में चार पाँच लोग चाहिए एंड दैट्स इट। <laughs> ठीक है, क्लाइंट ढूंढना उतना आसान नहीं है जितना मैंने कैजुअली बोल दिया, बट उस हिसाब से अगर तुम दो तीन महीने में भी अच्छा capital जमा कर सकते हो तो उस capital को तुम एक बिजनेस में इन्वेस्ट कर सकते हो। तो पहला तुम्हारा गोल होगा कि capital जमा करो रादर देन थिंकिंग कि तीन चार हज़ार में कर सकते हैं। सोच के देखो, तीन चार हज़ार गंवाने में ज़्यादा अच्छा लगेगा या थोड़ा और कमा के बड़ा पैसा गवा के कुछ गम नहीं रहेगा ना कि अच्छे से हमने ट्राई नहीं किया। कंक्लूजन पॉइंट यही आता है, if you want to start drop shipping you should have a good amount of budget, and अगर बजट नहीं है then you have the skills. उस स्किल्स के बेसिस पे तुम्हें पैसे कमाने हैं और उस पैसों को तुम्हें एक बिजनेस में इन्वेस्ट करना है। It can be drop shipping और जो तुम कर रहे हो उसी को स्केल कर सकते हो। लेट्स एज्यूम तुम वेबसाइट बनाने में अच्छे से मास्टरी हासिल कर लेते हो, ठीक है। अब वेबसाइट के लिए ही तुम ऐड चला सकते हो, तुम और क्लाइंट्स को ढूंढने के लिए ऐड चला सकते हो। The whole business runs upon the advertisement money. तुम खुद को जितना मार्केट करोगे उतने ज़्यादा तुम्हारे पास क्लाइंट्स आएंगे एंड उतना ज़्यादा तुम्हारे पास बिजनेस आएगा। सोच के देखो, अगर मैं एक कंक्लूजन पॉइंट पे बोल दूँ कि ड्रॉप शिपिंग में कम से कम चालीस से पचास हज़ार रुपये चाहिए ही होते हैं, उससे कम लेके कूदोगे देन तुम्हारा भी लॉस होगा, तुम्हारे टाइम का भी लॉस होगा एंड एट दी एंड हर लोग यही बोलेंगे कि drop shipping is dead, drop shipping is not working for me, it just you didn't have the sufficient amount जिससे तुम शुरू कर सको। So that will be it. This was a quick video. Let me know in the comment section अगली किस चीज़ के बारे में तुमको वीडियो देखनी है। मेरे हिसाब से इस मंथ में जुलाई सेकंड चल रहा है, इस मंथ में मेरे पास एक प्लान्ड वीडियो है that is full course of international drop shipping. देखते हैं मैं इस पूरे मंथ में रिकॉर्ड कर पाता हूँ या नहीं, एंड अगर हो जाता है then let's wait for that. And apart from that मैं सोच रहा हूँ फ्रीलांसिंग का भी एक कोर्स निकालते हैं, <laughs> वेबसाइट डिज़ाइन का भी निकालते हैं। जो जो चीज़ें मैंने एक्सपीरियंस कर रखी है I would like to share all my experience of side hustles, making businesses, failing businesses, और मैं चाहता हूँ कि उसमें से सब कुछ चीज़ें तुम सीख के एक प्रॉफिटेबल एंटरप्रेन्योर बन सको।
लॉस में नहीं जाना है दोस्त, <laughs> लॉस में नहीं जाना है। So that will be it. I am Ashu this side and I am signing off.